लखनाव से खबर है जहांपर पांच IPS पर ब्रस्ताचार के आरोप का इपूरा मामला SIT पांच ओफिसर्स से पूछताज करेगी सभी ओफिसर्स पर ब्रस्ताचार के आरोप लगे हैं पांच IPS को नोटिस भी दिया जाएगा और पूर में अरेस्ट पत्रकारों के भी बयान दर्ज की जा सकते हैं तो जिन लोगों के आम सामने आए उन्हीं से पूछताज की जाएगी IPS अजैपाल शर्मा सुधीर सिंग पर आरोप है IPS हिमान शुकुमार गणेश असाह पर आरोप है IPS अराजीव नायर मिर्श्वा पर भी आरोप लगे हैं तो एक बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं लखनो से खबर है जहां पर पांच IPS पर व्रस्ताचार के आरोप का यह पूरा मामला SIT पांचों ऑफिसर से पूचताज करने वाली है तो एक बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं पांच IPS पर व्रस्ताचार के आरोप का ही पूरा मामला है तो गंदगी का गेम ओबर हुचका है हिमान शुकुमार हटाए गए है अजय पाल शर्मा भी हटा दिये गए गणेश शाह को भी हटा दिया गया है तो नहीं राजीव नाराण विश्वा को भी अब हटा दिया गया है सुधीर सिंग को भी हटा दिया गया है लखना से बड़ी खबर है जहां पर 5 IPS पर उस्ताचार क्यारुक का पुरामना है और SIT पांचों ऑफिसर से पूचताच करेगी विरेन जी हमारे साथ हमारे स्टेट है जुड़ गए है विरेन जी यहां पर बड़ी कारवाई की गई है क्या कहेंगे आब इस पर देखिये, SIT गटित हो चुकी है जी इस चंदवास्ती की अद्रेक्टा में जो बीजी विजलेंस है और उनके साथ एक आईजी और एक आईएस अफसर जात कर रहे है बैबो कुछना से पिछले दिनों इसकी पूचताच हुई है अब SIT उन पाँचों अफसरों को भी बुलाना चाहती है कि वही जितने ओपर आरोप है वो अपनी सपाई में क्या कहना चाहते है लेकिन कुछ बिलाके ये कहसी गंदगी थी जिसने अपने लपेटे में पाँच आईपसरों को लिया कई सारे और सरकारी करेंचारियों को लिया पत्रकारों को लिया और बैगो कुछना ने जो मुगदमा लिखाया था वो मुगदमा फर्जी है कि सही है जो गौनोइडा भी लिखाया गया जो वीडियो आयरल हुआ उसका इस जब चीजों की SIT जाच कर रही है जो अधिकारी इसमें पांच नाम आ रहे हैं ये चाहते हैं कि ये जाच जल्दी पूरी हो और दूद कर दूद पानी का पानी हो इसको लिकर वो सासन में अधिकारीयों से भी अपनी गौहार लगाए हुए कि SIT पर बहुत कुछ जारूंदार है कि उस्तर परदेश पुलिस में जो बहुत बड़ी जन्दगी और भाष्चाचार के जो मामले आए जीलों के बिगने के इसकी साफ हो जिद्री जल्दी हो उतरा वेतर होंगा क्योंकि जो लोग नाहत हते हैं जो लोग कतूर हैं जिनके ओपर जूटे आरोप हैं या सच्चे हैं इन सब की बात क्लियर होनी चाहिए और वो इस अपने नोगरी भविस्ट में च्पिनान से करके अपने बाल बच्चों परिवार के साथ वो अपना प्रेस पिखा सके हो क्योंकि जिसना क्लियर आरोप इस सब क्लियर टी हासिम करें जी जी तबाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धने बाद विरेंजी और अब ख़बर दिल्ली से हैं जहां पर नाव गैंगरेव मामले से जुड़ी हुई खबर है दिल्ली हाई कोट से कुल्दीप सिंगर को राहत मिली है फिरता को मुआफ़ा च सुनवाई के दुरान कि आको इस दलीर रखी गई जी बिल्कुल आज बिल्ली हाई कोट में उन और एक केस मामले में कुल्दीप सिंगर ने अपने सजा के खलाफ जो मरकाथी सब्मिन उसको चुनाती दी थी और यह भी मांगी थी कि जो उनको 25 लाज मौफ़ा देने की मिया राक तेटी गई थी महाईने की उसको भी बढा दिया ज सरे उनको बढ़ा कर दिया और था साट दिन और मिया थी कि पचीस सदार का मौपज़ है और इसी म्याद ने चाड़ा बढ दिया उसके Alors इस मामले में सीब्याई को जो है वो नोर्श दारी कि आ क्योंकि शिर्फ जो पैसे उनको मौाफ़जे के तौर पर जमा करने से उसमें से डील हुई है मगर जो उमरकायद की सजा थी उसके उपर रोक लगाने से दिली आई कोट पर साफ तौर पर इंकार कर दिया है तो यह काई है कि सजा में तो रहात नहीं है मगर जो मौाफ़जा उनको बरना का पचीस लाक रुपए का उसमें थोड़ी सी रियायद जो है वो दे जी अब साट दिन का समय देजेगा प्रेले यह सजारी कोट ने के फैसला सुनाया था तो कहा तकि एक महीने के अंदर जो है वो पतीस लाक रुपए इनको जमा करने होंगे मौाफ़जे के तौर पे जिसमें से पीड़ता को कुछ पैसा जाएगा और कुछ पैसा जो है पब्लिक प्रोसेट्यूटर यानि सरका वकील को जाएगा कि उनलोग ने बहुत जादा मैनत कि इस मामले में तो फिलाल रोक सजा के ओपर रोक लगाने से दिल्ली आइक कोट ने मना है तो एक जटका ही कहा जाएगा इसको मगर थोड़ी सी राहत यह है कि उनको मौाफ़जी के लिए जो रकम चुकाने थी उसमें सब्सक्राइब कर दिया गया है अब फरवरी में 22 फरवरी को सुनवाई होगी अवैश जुड़ गए हैं अवैश क्या कुछ मजा रही जिसकी वजह से सुनवाई को टाला गया यह सुनवाई कोट में जैसे ही मामला आया सुनवाई कोट ने का कि विया सिंप्ली अग्जिंग इस मैटर जानी कुछ ना बहस हुई ना कोई दरील लगी और सुनवाई की सुनवाई जो है वो ताल जिया और मामले की सुनवाई जो अब आ फरवरी में जो है तारीख अब आए सबसे जाना चाहेंगे पिर्टा की आगे क्या कुछ रडीती होगी इसको लेकर के फिर चुट्र कोट में इस मामले में इस ते लगा जिया था पहले ही जब पहले जिन सुनवाई इस मामले में इस लगया था और उस्तर परदे इस सरकार को लोटिस जाड़ी करकर जवाब मांगा था तो नोटिस उसरपर्दिस सरकार ने दाखिल कर दिया है इस मामले में आज सुप्रिम कोर्ट ने सिंपली एडजन जो है इस मामले को कर दिया अब मामले की इस बाइस बने रही आप से अपडेट लेते रहेंगे तक है वहीं अबदोला आजम की याच्रका का पूरा मामला है याच्रकाकरता चार्प्रिम क enfermed का को नोटिस जारी किया है सुप्रीम कोर्वाट अफ सरक को को अब लृस उनुवाइ करसे अबftigcas मार्च के देशले को चनौवाई धिए बहुकुर एकríकम के बहुत आहां मामले थ कि आम धूल बावाब्द आइक को इस्तरी पर रोखाने से इन्कार कर दिया है जो मिक्सबड़ के पूर विडायक हैं जिन्होंने अगंगा था उनको जो है नोपिस जारी कर जवाब मांगा। मैं प्रोम फारी मामले पर आगे सुनाएगा होगी इस मामरे में 25 मार्श को सुनवाई होनी है सुपूर्ण को ने 25 मार्श की तारीश टैकी है और अबदुल्ला अदम खाँ के ने जियाथ का दाखिल की ती इसके ओपर इलाबाद है कोड़ कि पर जो रोख लगाने की मांग कि की उसके ओपर रोख लगाने पूर्प इधायक से जिन्होंने अबदिला आदम खां के इसलाफ एलेक्शन ला था उनको नोटिस जारी किया उनको जवाब देना होगा चाहर अफ्ते का समय भी जया गया है और इस मामेरे पचीस मार्स को अब इस मामेर में समय होगी है पूरे तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अवैस और अब खबर जालान से है जहांपर शराबियों के बीच सड़क पर हाई वोल्टेज ज्रामा देखने को मिला है आपस में जम करके लाद गुसे चले और जूते भी चले हैं बीच सड़क पर शराबियों ने दिर्वाद गुसे चले हैं जलान के लाद पाट रे में जानकारी में बीच सड़क पर शराबियों ने जम कर हंगामा काहा जा है जूत वाली बंगरा का ये पुरा मामला अब खबर सीतापुर से है जहांपर पती से तंग आकर के महिला का धरना देखने को मिला बच्चे को न्याय दिलाने के लिए महिला धरने पर बैठ गई है। पती से तंग आकर के महिला धरने पर बैठी हुई है सीतापुर की तस्वीरें जहां पर यह महिला बच्चे को न्याय दिलाने के लिए धरने पर बैठी हुई है। कि वसंद हमारे साथ हमारे संबादाता जुड़ गये हैं वसंद कौने यह महिला और क्या कुछ आरूप इसने पती के उपर लगाएं। महिला बच्चे को न्याय नहीं मिलेगा वह यहां से नहीं अटेगी। अला कि शिलाल वहां पर मौके पर पहुंच करके जो अठाने महिला, अठाना की महिला को तवाल हैं वह कहुंची हैं और महिला को समझाने बुझाने में लगे हो कि जल से जल उसको न्याय दिलान की बात कहरे जी। तो ये तमाम जानकारे के लिए बहुत बहुत धन्यवाओ बसंत वानसी से कबर है जहांपर काश्यी हिंदू विश्यविध्याले में चाट्रों का आंदोलन देखने को मिला खुल पति के सामने चात्रों ने जम करके प्रोदस्शन किया तो हिंदी भाशिय चात्रों से भेधाव का भी इन चात्रों ने आरोप लगाया है। वारनसी की ये तस्वीरें जहाँ पर काशी हिंदू विश्विध्याले में चात्रों ने आंदुलंग किया। विकारियों ने सिपाही को भरती कराया था, सिपाही को गंभीर हालत में हेले ट्रैफर किया गया। आगरा का रहने वाला है दोहजार अठारा बैच का सिपाही अकबरपुर को तवाली शेत्र की जैनपुर चौकी का ये पूरा मामला है जहाँ पर सरकारी राइफल से सिपाही सिपाही ने खुद को गोली मारी है, सिपाही ने खुद को गोली मार करके उड़ा दिया और जैनपुर चौकी में ये सिपाही सैनाथ था, सानी कुमार और अब कबर बुलंच शहर से है जहाँ पर विजिलेंस और ग्रामीडों के रीच मारपीट हुई, मारपीट में एक ग्रामीड की मौत हो गई है और बिजडी चोरी पकड़ने गई थी विजिलेंस टीम, बिजडी कर्मी पर लगाया हत्या करने का अरूब गुसाए ग्रामी मारपीट में एक ग्रामीड की मौत हो गई है जिसके बाद से लाके में हरकम फै बिजडी चोरी पकड़ने गई विजिलेंस की टीम पहुंची हुई थी और बिजडी कर्मी पर हत्या करने का यहां पर ग्रामीडों ने आरूप लगाया तो गुसाए ग्रामीलियों ने मंडी मंडी चौकी को भी केर लिया अनुप यह सेट हाइवे पर ग्रामीडों का जाम लगा हुआ है बंडी चौकी शेत्र के हजरत पुर्गाओं का यह पूरा मामला है मनोज हमारे साथ हमारे समवादाता जुड़ गए मनोज यह पूरा मामला क्या है यह पता दे है मामला कोहत वाली बेहाद के गाउं हजरत पुरकाय जहां बिजली लैंस की टीम चेकिंग के लिए आई थी चेकिंग के दोरान बिजली लैंस और ग्रामीडों में धका मुक्की हो गई ग्रामीडों का कहना एक यूवक के धका मारकर उसका सिर्फ दीवाल में लगए उसकी मौके पर मौत हो गई है और मौत के बाद ग्रामीडों ने हाईवे स्टेड हाईवे को चाम कर रखा है और चौकी का घेराव कर रखा है अब जाना चाहेंगे पुलिस की तरफ से पुरे मामले पर कारवाई क्या की जारी आगे पुलिस जाच में जुट गई है और उन्हें समझाने की कोशिज कर रही है जाम खुलवाने की भी कोशिज कर रही है लेकिन अभी तक ग्रामीड अपनी बाट पर डटे हुए है जी मनोज आपसे जाना चाहेंगे विजलेंस के अधिकारियों से क्या आपने बाट करने की कोशिश की क्या कुछ कहना उनका बिजली लेंस का कहना है कि हमारा ऐसा कोई धगड़ा नहीं हुआ है यह ग्रामीर आरूप लगा रहे हैं और पुलिस का भी यह कहना आलाद कारीयों है कह रहे हैं कि अभी हम जान करने जान के बाट जो भी होगा वो करी कारवाई की गई बहुत बहुत धन्यवाद मनुझ और वहीं 16 फरुकाबाद महतसा में प्रतिभागियों ने ताज हासिल करने के लिए जम कर हंगामा किया महिला प्रतिभागी ने महतसा प्रसाशन पर कुछ गंभीर आरूप लगाए हैं और जम करके हंगामा किया इतना ही नहीं यूती वहीं पर धरने पर भी बैट गई और इससे पहले प्रतिभागियों ने बंच पर दाज हासिल करने के लिए खूब पसीना भी भाया और जोरान मिस्ट इंडिया का दाज साजिदा हाश्मी और मिस्ट यूपी का दाज बारनसी की अपराधीता को दिया गया और जोड लाया कि सोचते कि क्या हम कर लेंगे और इसे करने भी करते हैं क्या गता हूं तारी जड़कियों को ब्राई बंच पुछा लीजे पुछा लीजे और आपने चोटी जे चार लोग से बुछा दीजे कि क्या था वहा है सर दो बच्चे पीछे बच्चे हुए है उसके आप बोले टाइटल खतम होगा फिर दूसरा बंदा बीचे से बोलते है कि दो और बना दीजे टाइटल अगली खबर की तरफ का नौज बस में जलकर हुई मौतों का ये पूरा मामला है जहांपर छे लोगों के परिजनों ने डीनियर सैंपल दिये हैं सभी के सैंपल लखनों भेज़े जाएंगे और दस जनवरी को चिप्रामव में एक बड़ा साड़क हादसा देखने को मिलाता जहांपर कई लोगों की इस हादसे में मौत हो गई थी त्रक के टकर के बाद बस में भी शुडाग लग गई थी और हादसे में कई लोगों की मौत हो गई थी अभी लोग कन्योज में बस हादसे में दरजनों लोगों की मौत को भूल भी नहीं पाएंगे पाए होंगे लेकिन उत्रप्रदेश परिवहन निगम अभी भी इतना बड़ा हादसा होने के बाद चेता नहीं है बारा बंकी में उत्रप्रदेश परिवहन की खटारा और सुरक्षा मानकों के धज्य उडाती बसे आज भी सब्वारियों की जिंदगी के साथ खिलवाल करती भी नज़रा रही है चालक के बिल्कुल पीछे एक स्रेंडर होता है वो लगा होना चाहिए जो कि यहां से नादारत है यहां नहीं है अचानक अजर कोई दुरखणना होती तो उसकी बड़ी भूम का होती आग लगने पर फस्टेट बॉक्स भी है यहां पर हम देखेंगे कि फस्टेट बॉक्स है जिससे ही यात्रियों पी शुरख्णा होते है यहां दूर जराती जो यात्री आते हैं जो आपने यह दिखेंगे हमारे साथ से वही जिस यह यहां पर बताईए कि यह जो यहां पर फस्टेट की शुदा नहीं है आपको नहीं लगता कि कभी कुछ द्रगणना हो तो इसक अभी लड़ती है तो यहां पर एक एखिट होना चाहिए वो भी इस बस में नहीं है इस तरह से परिवान विभाग द्वारा सुरच्चा मानुकू का बिल्पुल तरह से मखावर ओड़ाय गया है और यहां पर इतनी बड़ी दुरगटना होने के बाद अभी भी परिविन अभी चेता नहीं है अपनी घल्सियों को सुधारने की परिविन बाद से कोई चिंता नहीं है निपक निर्वे भारत समाचार बारा बंकी तो बारा बंकी से तस्वीरे हैं जहां पर बस में फाय सिफ्टी सिलिंडर्स भी यहां पर मौजूद नहीं है और काफी बसों में यहां पर आपात काली इन खिड़की भी नहीं पाई गई तो आपको बता देगी भारत समाचार की टीम यहां पर पहुंची ग्राउंड रिपोर्ट लेने के लिए जहां पर सबारियों की जिंदगी के साथ बारा बंकी में खिलवार किया जा रहा है मानकों पर खरे ना उतरने के बावजूर इन बसों को सड़कों पर उतार दिया जाता है और यात्रियों की जिंदगी के साथ खिलवार किया जाता है तो खटारा बसे यहां पर यात्रियों की जान के साथ खिलवार कर रही है दिल्ली से खबर है जहाँ पर निर्बिया केस से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है मुकेश की दया याचिका खारिश कर दी गई सूत्रों के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर है मुकेश की दया याचिका जो की राश्रपती के पास लंबित पड़ी हुई थी से खारिज कर दिया गया है राश्रपती ने दया याचिका को खारिज कर दिया है सुत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं दिली से ख़बर है निर्भया केस में आज भी सुनवाई हुई तो मुकेश की दिया याचिका राष्टरपती ने खार्यज़ कर दी है सूत्रों के हवाले से एक बड़ी ख़बर आप तक पहुचा रहे है दिल्ली से बड़ी खबर है जहां पर मंुकेश की दया याचिका को राश्टरपती ने ilsehen को खारिजिका तौक बता देन कि एक लंमे समय से राश्टरपती के पास दया याचिका थी जिससे आज कारिज कर दिया गया सुत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर आप तक वाचा रहे हैं अवैश का कुछ जानकारी आपके पास कर दिया गया सुत्रों ने बड़ा कोड़ी तरफ से बड़ा हैं इस जनवरी को जो तारीख नहीं की गई ती जी ख़ाओ सुबार साथ बजे हो सकता है कि अब भी उसमें जो है फासी ना दी जाएं क्योंकि जबदी राष्पती से राजपती को चौटा इनका समय मिलता है यह जेल का नियम के अनुसार, ऐसा है नियम है जेल में की दोशी को 14 इनका समय दिया जाता है, प्रिपेर होने के लिए अगर वो कोई काम करना चाहता है तो उसके लिए, मगर राश्पती ने आज चार दोशें में से एक दोशी की बैया आज का वो खारिच कर दिया है, निर्विया मामले में जो दोशी मुकेश है, उसकी दाया आज का खारिच कर दी है, और अब ये देखना हुआ कि किने दिन बाद और कितना समय लगता है, निर्विया मामले में दोशी है, उनको फांसी पे चलाने के लिए जिवेश लगातार देखा जा रहा है कि जो वकील हैं दोशियों के जो वकील हैं एक लंबे समय से फासी को टालने की कोशिच भी कर रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि जो राश्रपती ने या चुका खारिज किये उसके बाद जो 22 तारीक को फासी दी जाने थी उसकी डेट और आगे बढ़ा दी जाएगी जाएगी जब भी राश्रपती ब्रायास का खारिज करते हैं तो उसके बाद 14 दिन का समय जो है वो दोशी को मिलता है तो उस हिसाब से अगर देखा जाए जो रूल है तो अभी 22 जनवरी को फासी होती चंबाव नदर नहीं आ रही तो जाहि तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अवैश और वहीं यूपी में तीन दिन से हो रही लगातार बारिश ने जन जीवन अस्तव्यस्त कर दिया है लगातार हो रही बारिश और ओलो से किसानों की फसले भी बरबाद हो गई है हम आपको पांच तस्वीरे दिखा रहे हैं कैसे बारिश का कहर लगातार यूपी में जारी है ललिदपुर, गॉंडा, कनौज, दिल्ली, बारा बंकी की यह तस्वीरें जहां पर लगभग तस्वीरें एक जैसे आपको उता दे की यूपी के कई जिलों में लगातार रुक स्वीरें में भी आग लगी है तो तार तूटने से कई इलाकों की बिजली भी गुल हो गई पिछले 36 घंटों से जिले में रुक रुक कर हो रही बरसात ने पूरी तरीके से जंजीवन को अस्तवस्त कर दिया है जहां भी देखिए वहाँ पानी भरा हुआ है इस पारी से जहां पे गहूं की फसलों को फाइदा होगा तो वहीं आलू, मटर, सरसों जैसी तमाम दलहनी फसलों को भारी नुकसान कांदेशा है, इस समय हम आये हुए हैं इस आर्टियो कारेले में जहां आप देख सकते हैं कि मेरे चार उत्रफ यहां पे पानी भरा हुआ है, आर्टियो परिसर की जो सलकें हैं वो पूरी तरीके से पानी में लबा लब हो गई है, यहां पे ट्रे दिक्कते उठानी पड़ रही है, राजेस्तिवारी भारत समाचार गोंडा परसानी हो रही है, बहुत थे थाट थंड बढ़े गया है, इसमे बोज़साओ अधना सकते हैं, नुकसान हो रहा है जो फसलिए Umac as when और वहीं संगम नगरी प्रियाग राज में भी मौसम का में जाज़ा बदला हुआ है सुबह से रुक रुक कर हो रही बारिश से ठंड बढ़ गई है जाजालिया हमारे समवाद आता धिरेंद दिवेदी ने प्रियाग राज में मौसम का मिजाज बिगर चुका है राज से ही आसमान में बादल चाय हुए है बूंदा बांदी हो रही और सुबह बारिस हुई है और सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आ रही है संगम की रेती पर लगे माध मेले में जो लोग कलबास करने के लिए आए हुए है उनको दिक्कत हो रही और बारिस और हवाओं के साथ थंड भी बढ़ गई है प्रसासन ने अलाव की बेवस्था आस्थाई रहन बसेरी की बेवस्था तो की है लेकिन अलाव केवल काग्जों में बन रहे है और आस्थाई जो रहन बसेरे बनाए गए है उसमें काफी अबेवस्थाई हैं जो लोग हैं वो वहाँ पर सुविधा नहीं पा रहे है इससे लोगों को ये बारिस मुसीबत का सबब बन रही है कानपूर में भी बारिश होने से तापमान में गिरावट डर्ज की गई है बारिश से कई लाकों में पानी बहा हुआ है कानपूर में लगातार हो रही बारिश से लोगों का घरोस में कुछनाबी मुश्किल हो के आए कानपूर में तीन दिन से हो रही बे मौसम मुसला धार बरसास से यहाँ पर आमजन्ब जीमन जो है अस्त व्यस्त हो गिया है बात करी जाए प्रसाशन की तो यहाँ पर प्रसाशन ने कोई भी बेवस्ता की कोई भी बेवस्ता नहीं करी गई है चोराहों पर अलाओ के बवस्ता होनी चाहिए वो भी नहीं है जबकि पूरी तरह से सरकार ने एलेंट कर दिया है कि जो है सरदी में हर तरीके तैयारिया होनी चाहिए यहांपर कानपूर में किसी पर प्रकार की कोई भी तयारी नहीं है हाँ फिलाल जिलाधिकारी ने कानपूर में इंटर्ण मीडियर तक के सभी स्कूलों को बंद कर दिया है सबसे बड़ी बात है तीन दिन से हो रही इस जो है मुस्ला धार बरसात से अभी तो कुछ रहात मिली है लेकिन जो है बादल घने बादल खाले बादल अब भी जो है अपनी चरम सीमा पर है किसी भी समय यहां पर फिर बरसात हो सकती है और सबसे बड़ी बात है कि यह जो तीन दिन से मुशला धर बरसाथ हो रही है इससे किसानों को बारी नुक्सान होने वाला है और सबसे बड़ी बात है यह है कि जब अब यहाँ पर किसानों को इस तरह से नुक्सान होगा तो आम जम जीवन तो अभी बरसाथ की मार जहल लाए वो आगे आने वाले समय पर महेंगाई की मार जहलने को तयार रहे विवेक पांडे 12 समाचार कानपूर और अब ख़बर लकनों से हैं जहां पर मुक्री मंतरी योगया अदस वीजेपी कारेयाले पहुंच चके रख केंदीनु के देशिय पिकार्यजरत की बैठक में सीमगाई अदस पहुंच चके था चता हैं फ सबैक पांडनाव कि यह यह तस्दीर इनए नुग सिमाब क्या क्यों जानकारी आपके पास कितने बजे बैठक शुरू हो जाएगी आपको बताना चाहेंगे कि कल जिस तरह से जो है प्रदेश हर्देश के लिए नामांकन हुआ था उसमें सिर्फ सुतंदर देव सिंग ने नामांकन किया था प्रदेश में और आज उनकी घोष्णा होनी है आपचारी घोष्णा होनी है पूपेंद रियादा जो की राष्टी महामंत्री भी भारती जन्ता पार्टी के जो गोष्णा करेंगे इस बैठक में सभी पदा अधिकारी मौजूद है और भूली देर में आपचारी घोष्णा सुतंदर देव सिंग के अधिश पन्ने की होने जा रही है जी हम जाना चाहेंगे इस घोष्णा के लावा और क्या कुछ खास होने माला इस बैठक में जानकारी के लिए बहुत बहुत बड़ा दायुत होता है और उसको संगठन को मजबूत करना इन सब कीजों पे आज चर्चा होगी और उत्तर प्रदेश में जानकारी के लिए बहुत बहुत जन्यवाद सीवाब ऐसे के साथ इस बुलिट ने बस इतना ही देखते रहिए भारत समाचार नमस्कार